Very very welcome to all साथियों Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Madhya pradesh Asst Professor exam 2024 के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है, जहां पे हम लोग कर रहे हैं प्रिपरेशन Paper 1 का। और Paper 1 हमारा क्या है, मध्य प्रदेश जीके। और मध्य प्रदेश जीके में आज हम लोग करंट अफेयर्स को देखेंगे। और करंट अफेयर्स में हम लोगों ने इसके पहले दिसंबर और आपका नवंबर का करंट अफेयर्स को देख लिया है। तो Paper 1 में करंट अफेयर्स देखेंगे आज हम लोग अक्टूबर 2023 का, क्योंकि यहाँ पे आपके करंट अफेयर्स पूछे जाएंगे और विशेषकर मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स आपसे पूछा जाएगा। मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स को आपको अच्छे से करना है ताकि आपका कसरत करंट अफेयर्स से जो भी प्रश्न है आप उसे कर सकें। तो Paper 1 की क्लासेस लगातार जारी है। Paper 1 का हम लोग करंट अफेयर्स सेक्शन को देख रहे हैं। बिल्कुल आपको ज़्यादा नहीं, 6 मंथ बिफोर मीन्स आपको जून 2023 से लेकर जून 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक के करंट को आपको करना है। इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है, बस 6 मंथ, क्योंकि पेपर ऑलरेडी छप चुके हैं, अब आगे का करंट अफेयर्स में ऐड नहीं होगा। तो बिफोर 6 मंथ जून, तो हम लोगों ने दिसंबर का देख लिया है, नवंबर का देख लिया, अक्टूबर को देख रहे हैं अभी। इसके बाद आपका सितंबर बचेगा, अगस्त बचेगा, जुलाई बचेगा, जून, बस 4 मंथ्स का। और जितना करंट अफेयर्स है मध्य प्रदेश का ओवरऑल हम लोग इंटायर कर सकते हैं, उसको बृहत रूप में देख रहे हैं। और ये जो करंट अफेयर्स में आप सभी के सामने पेश कर रहा हूँ, ये आपका दृष्टि आईएएस का करंट अफेयर्स है। दृष्टि आईएएस, दृष्टि आईएएस का जो करंट अफेयर्स होता है काफ़ी कह सकते हैं कि ये डिटेल्स में होता है, यूपीएससी लेवल का करंट अफेयर्स है। तो उसी को जो आपके लिए उपयोगी है उसको निकाल कर मैं आप सभी को डिस्कस करूंगा, ताकि आपके लिए बोझिल ना हो, क्योंकि आपको यूपीएससी नहीं निकालना दोस्तों, आपको बस mp assistant professor का एग्जाम निकालना है। और वहाँ पे ये आपका कह सकते हैं कि जीके का पेपर है, बहुत ज़्यादा इसमें डीपली नहीं जाएगा, तो आपको भी बहुत ज़्यादा डीपली मैं लेकर नहीं जा रहा हूँ। बस इसका जो यह वृहद संग्रह है दृष्टि आईएएस का, उसका मैं शॉर्ट संक्षिप्त ब्रीफ आप सभी को देने का प्रयास करूंगा। पहला देखिए, ये जो पॉइंट्स बन रहा है आपके लिए, आप अगर शॉर्ट में चाहते हैं एक पेन और कॉपी लेके जरूर बैठें, ताकि मैं जितनी चीज़ों को बोल रहा हूँ उतना ही आपको नोट करना है। एक्स्ट्रा यहाँ बहुत सारी चीज़ें लिखी है, उस पर आपको नहीं जाना है। राज्यपाल ने sickle cell testing mobile van लोकार्पित, राज्यपाल ने की sickle cell testing mobile van लोकार्पित कब किया? 2 अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल, मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मंगू भाई पटेल ने गांधी जयंती के अवसर पर, 2 अक्टूबर क्या होता है, गांधी जयंती के अवसर पर sickle cell testing mobile van Raj Bhavan में लोकार्पित की। सिकल सेल आप समझ रहे हैं, ये एक बीमारी होती है, डिजीज होती है। सिकल सेल से जो पीड़ित होते हैं उनका आरबीसी रेड जो ब्लड होता है, लाल रक्त कण, वो कह सकते हैं डैमेज हो जाता है, उसकी आकृति बदल जाती है और ब्लड कम बनता है, जिसके कारण बहुत सारे नसों में उसका कह सकते हैं ब्लड नहीं पहुंच पाता, जिसके कारण बहुत सारे अंग उनका काम करना बंद कर देते हैं। तो ये सिकल सेल जिसके अंदर है जो बीमारी है, इसके लिए कह सकते हैं ये जांच के लिए आपका सिकल सेल क्या डिजीज है क्या, तो इसके जांच के लिए एक मोबाइल वैन चलन कर सकते हैं, वैन चलेगी और लोगों का जांच करेगी। तो ये लॉन्च किया है कब? 2 अक्टूबर 2023 को। किसने किया? राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने। और ये आ, कह सकते हैं कब किया? गांधी जयंती का अवसर पर। तो mobile testing van Red Cross, mobile testing जो है वैन रेड क्रॉस की राज्य इकाई द्वारा अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान भोपाल को प्रदान की गई है। ये किसको दी गई है? यह एम्स भोपाल को दी गई है। और इसके माध्यम से ये क्या करेगी? ये वैन हर जगह जाएगी, विशेषकर जनजातीय क्षेत्रों में जाएगी, जनजातीय क्षेत्रों में जाएगी और सिकल सेल नियंत्रण के प्रयासों के लिए जनजातीय समुदाय को घर पर विज्ञान को पहुंचाने की दिशा में मोबाइल टेस्टिंग वैन प्रभावी लोगों को जागरूक करेगी और इस प्रकार के मरीज मिलने पर उनकी जांच की जाएगी। तो ये डेट याद रखना है, किसने किया याद रखना है, ठीक है, बस। और किस संस्था को समर्पित किया गया? तो भोपाल एम्स को समर्पित किया गया है। बस तीन ही पॉइंट आपको यहाँ से याद रखना, ज़्यादा आपको याद यहाँ से नहीं रखना है। अब देखिए अगला पॉइंट है, रायसेन जिले में बमहोरी और सुल्तानगंज बनेगी तहसील। आपसे पूछा जाएगा बमहोरी और सुल्तानगंज को नई तहसीलें बनाई गई है, ये किस जिले में पड़ती है? तो रायसेन में, रायसेन जिले में। तो रायसेन जिले के बमहोरी और सुल्तानगंज को तहसील बनाने की घोषणा कर दी गई है, ठीक है। इसमें ज़्यादा हमको नहीं जाना है, आपसे प्रश्न आएगा तो इसी लेवल का आएगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, उन चीज़ों का आपको देखना ही नहीं है, नहीं तो आप भटक जाएंगे। अगला है, मुख्यमंत्री ने आजीविका मार्ट और सरस मेले का किया शुभारंभ। तो आजीविका मार्ट और सरस मेला का शुभारंभ कहाँ किया, कब किया, किसने किया, इतना ही आपको याद रखना है। तो 1 अक्टूबर 2023 को किया गया। किसने किया? शिवराज सिंह चौहान ने किया। कहाँ किया? भोपाल हाट में। आजीविका मार्ट और सरस मेला 2023 का फीता काटकर शुभारंभ किया। तो आजीविका मार्ट का शुभारंभ कहाँ किया? भोपाल हाट में किया। किसने किया? शिवराज सिंह चौहान ने किया। कब किया? 1 अक्टूबर 2023 को किया। आपसे ये ज़्यादा प्रश्न आता है सरस मेला वाला, याद रखिएगा। सरस मेला का आयोजन 2023 का कहाँ पर हुआ? तो भोपाल हाट में। किसने किया? शिवराज सिंह चौहान जी ने किया। कब किया? 1 अक्टूबर 2023 को किया। और जो मुख्य बिंदु है इसको हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। यहाँ पे आजीविका मार्ट भोपाल हाट परिसर में उनचास लाख चौंतीस हज़ार रुपये की लागत, इसको याद कर लें, अमाउंट को ध्यान में रखें। भोपाल हाट परिसर में उनचास लाख चौंतीस हज़ार रुपये की लागत से निर्मित किया गया है। राज्य स्तरीय आजीविका मार्ट में खाद्य पदार्थ, स्वच्छता सामग्री, वस्त्र, सजावटी सामग्री एवं अन्य वस्तुएं उपलब्ध रहेगी। और इसमें विशेष आपको कुछ नहीं देखना है आगे। और इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री ने प्रदेश के पहले डबल डेकर ओवरब्रिज का किया भूमि पूजन।
प्रदेश का पहला, आपसे पूछा जाएगा, मध्य प्रदेश का पहला डबल टेकर ओवरब्रिज का निर्माण कहाँ पर हो रहा है? तो ये हो रहा है आपका कहाँ पर? इंदौर में। इसका किसने शिलान्यास किया? उद्घाटन भूमि पूजन किसने किया? शिवराज सिंह चौहान ने किया। और कितने करोड़ में बनेगी? चौदह सौ तिरासी करोड़ में, एक हज़ार चार सौ तिरासी करोड़ की लागत से बनेगी। और इसका शिलान्यास तीस सितंबर 2023 को माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किया। डबल डेकर ओवरब्रिज जो कि आधुनिक समय की डिमांड है कि डबल डेकर ओवरब्रिज बने, ताकि जो बहुत ज़्यादा अभी कह सकते हैं कि भीड़ भाड़ वाले इलाकों में आपका जाम लग जाता है, इनसे ट्रैफिक की समस्या से निजात पाने के लिए भी एक नया आइडिया है, है ना। ब्रिज के ऊपर ब्रिज है ना, एक आबे की लेयर में किसी में ट्रेन चलेगी, किसी में बस चलेगी, है ना, किसी में मेट्रो चलेगी, इस तरह की सुविधा वाले डबल डेकर रोड पहली बार आपका डबल डेकर ओवरब्रिज इंदौर में बन रहा है। तो आपको मेन याद रखना इंदौर में, कहाँ बन रहा है? इंदौर में। और बाद बाकी जैसे कि इसमें कुल मिलाकर चार फ्लाईओवर, इसमें जो बनना है चार फ्लाईओवर और दो रेलवे ओवरब्रिज का भूमि पूजन हुआ है। अस्सी करोड़ रुपए लागत के सात करोड़ का लोकार्पण भी किया। ये आपको नहीं, बस ये आपको बस इतना ही रखना रखना है। डबल डेकर ओवरब्रिज मध्य प्रदेश में बन रहा है, ये पहला बन रहा है, है ना, अभी तक नहीं है इस तरह का पहला बन रहा है। कहाँ बना है? इंदौर में। कितने इन्वेस्ट किया जाएगा? चौदह एक हज़ार चार सौ तिरासी करोड़। और किसने किया? शिवराज सिंह चौहान ने। कब किया? तीस सितंबर दो हज़ार तेईस को। इतना याद रखना है। फिर आगे बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री ने इंदौर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्विमिंग पूल का लोकार्पण किया। हाँ, तो मध्य प्रदेश में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर का स्विमिंग पूल बन रहा है? तो ये इंदौर में बन रहा है, ये भी इंदौर में बन रहा है। यहाँ पर क्या क्या होगा आपका, जैसे पूल में यहाँ पर रेसिंग भी होगा, इसके अलावे ये यहाँ पर अलग अलग changing room, locker room, washroom, steam bath, sauna bath, बहुत तरह की सुविधा है। कैफेटेरिया बगल में रहेगा, मल्टी जिम की भी सुविधा रहेगी। इसीलिए यह कह सकते हैं इंटरनेशनल लेवल का स्विमिंग पूल का उद्घाटन किया गया है इंदौर में। अगला है, मुख्यमंत्री ने नीमच में किया प्रदेश के पहले बायो टेक्नोलॉजी पार्क का शिलान्यास। तो मध्य प्रदेश का बायोटेक्नोलॉजी पार्क का शिलान्यास कहाँ पे किया गया? नीमच में। ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीस सितंबर 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जिले के जावद, कौन सा जिला? नीमच जिला का जावद क्षेत्र में सरवानिया महाराज के 50 करोड़ रुपए की क्षेत्र के सरवनिया महाराज में सरवनिया महाराज में 50 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले प्रदेश के पहले बायोटेक्नोलॉजी पार्क का शिलान्यास किया। एक सौ तिरपन करोड़ सैंतीस लाख रुपए के विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन किया। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, याद रखिए।
कि अभी बायोटेक्नोलॉजी पार्क का शिलान्यास किया गया है। तो सबसे पहला बायोटेक्नोलॉजी पार्क है मध्य प्रदेश का, कहाँ पर किया गया? तो नीमच। नीमच में कहाँ? जावद क्षेत्र के सरवानिया महाराज जगह है, जावद जो आपका नीमच जिला का जावद क्षेत्र, वहाँ पे सरवानिया महाराज जो जगह है वहीं पर बायोटेक्निकल पार्क का शिलान्यास किया गया है, जिसकी लागत एक सौ तिरपन करोड़, जिसकी लागत आपका पचास करोड़, जिसकी लागत कितनी है? पचास करोड़ रुपए की लागत से बनेगी। और इसके लिए कह सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे आठ उच्च स्तरीय प्रयोगशालाएं और इंक्यूबेशन सेंटर बनेंगे। तो जो कि बहुत सारी चीज़ें हैं, आपसे अगर कह सकते हैं सब्जेक्टिव एग्जाम के दृष्टिकोण से अगर आता है तो ये सब इंपॉर्टेंट है, जो नीचे वाली चीज़ें हैं ये सब्जेक्टिव एग्जाम के लिए यूपीएससी वाले के लिए ज़रूरी रहता है, इसलिए यहाँ पे डाल दिया जाता है, आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ताकि उनका आंसर बहुत ही अच्छा हो। अगला है, मुख्यमंत्री ने भोपाल मेट्रो ट्रेन के ट्रायल रन का क्या शुभारंभ, तो मेट्रो है तो इम्पोर्टेंट है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल मेट्रो रेल मेट्रो रेल के ट्रायल रन का आरंभ किया। कहाँ? सुभाष नगर डिपो से हरी झंडी दिखाई। इसको थोड़ा देख लेना एक बार आगे क्या क्या है। मुख्यमंत्री ने कहा कि मेट्रो आरंभ होने से परिवहन की नई क्रांति आएगी और विकास पथ पर भोपाल तीव्र गति से दौड़ेगा। ये तो राजनीतिक बातें हो गई। और ये क्या होगा, सुभाष नगर से रानी कमलापति स्टेशन तक, याद रखिएगा, सुभाष नगर से रानी कमलापति स्टेशन तक पाँच किलोमीटर लंबे जो ये मेट्रो है या पाँच स्टेशन है, इसकी आधारभूत संरचनाओं का काम प्राकृतिक बाधाओं के बाद बहुत तेजी से पूरा किया गया। मेट्रो रेल के जो पहला चरण है इसमें क्या होगा, सुभाष नगर एम्स तक, सुभाष नगर एम्स तक सात किलोमीटर रूट पर इस मेट्रो का संचालन होगा। भोपाल मेट्रो का संपूर्ण संचालन दो हज़ार चार, दो हज़ार चौबीस से प्रारंभ हो जाएगा। तो भोपाल मेट्रो का संपूर्ण संचालन कब से आरंभ हो जाएगा? दो हज़ार चौबीस से आरंभ हो जाएगा। कितने किलोमीटर बनेगा ये? सात किलोमीटर तक बनेगा। और कब उद्घाटन के इसका कर सकते हैं, कब शुभारंभ किया गया? तीन अक्टूबर 2023 को इसका ट्रायल किया गया। शुभारंभ अभी ना ट्रायल हुआ है, ये भी आम पब्लिक के लिए स्टार्ट नहीं हुई है भोपाल में। याद रखिएगा, भोपाल में हुआ मेट्रो का उसका ट्रायल का शुभारंभ। आगे बढ़ते हैं। श्री मोहन सिंह को उत्कृष्ट कर्तव्यनिष्ठा के लिए दिया गया राज्य स्तरीय स्वर्ग देवी प्रसाद शर्मा पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस बाईस, दो हज़ार बीस इक्कीस। किसको मिला है? किसको मिला है ये? श्री मोहन सिंह को। तीन अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा स्वतंत्र प्रभार और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने मंत्रालय में उत्कृष्ट कर्तव्यनिष्ठा के लिए सहकारिता विभाग मंत्रालय में कार्यरत चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी श्री मोहन सिंह को स्वर्गीय देवी प्रसाद शर्मा पुरस्कार दो हज़ार बीस इक्कीस दिया गया। ये पुरस्कार एक्चुअली दिया जाता है क्यों?
ये आपको यहाँ से समझ में आएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा स्वर्गीय देवी प्रसाद शर्मा की स्मृति में की गई पुरस्कार की घोषणा के अनुपालन में राज्य शासन प्रदेश के शासकीय चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को उत्तम कार्यों के लिए स्वर्गीय देवी प्रसाद शर्मा पुरस्कार की स्थापना 2017 से की गई। यानी मध्य प्रदेश में 2017 से ये पुरस्कार दिए जाने की शुरुआत हुई है और इसी में जो आपका स्वर्गीय देवी प्रसाद शर्मा जी हैं, इन्हीं के नाम पर पुरस्कार दिया जाता है। किनको? चतुर्थ कर्मियों को दिया जाता है, ताकि वो अपने काम के प्रति लगन दिखाए, अच्छे से काम करें, उनको थोड़ा प्रेरणा भी मिले कि हम अच्छा काम करें तो मुझे भी अवार्ड मिल सकता है और मेरा भी नाम हो सकता है। तो चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी किसको दिया गया? मोहन सिंह को। कौन सा अवार्ड? स्वर्ग देवी प्रसाद शर्मा पुरस्कार। कब दिया गया? तीन अक्टूबर को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस पुरस्कार के तहत कितनी राशि दी जाती है ये भी आपको याद रखना चाहिए, तो इसे भी हम लोग देख लेते हैं। यह पुरस्कार राज्य स्तरीय है, इसके अंतर्गत एक लाख रुपये दिए जाते हैं और प्रशस्ति प्रमाण पत्र दिया जाता है। तो एक लाख याद रखिएगा, आपसे पूछा जाएगा जो स्वर्गीय दुर्गा प्रसाद शर्मा पुरस्कार है उसके तहत कितनी राशि दी जाती है, तो वन लाख, एक लाख। जो आया वो वा, जो आया वो वापस आया, टीवीसी ने आई ए टी ओ सम्मेलन जीता प्रथम पुरस्कार। जी हाँ, मध्य प्रदेश में जो चलाया गया था टूरिज्म डिपार्टमेंट द्वारा, टूरिज्म बोर्ड के द्वारा, तो मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा लॉन्च किया गया था टीवीसी। टीवीसी क्या हुआ? टेलीविजन कॉरपोरेशन जो स्टार्ट किया था आपका कैंपेन, जो आया वो वापस आया, यह है एमपी की माया। ये इनका अच्छा, जो आया वो वापस आया, ये है एमपी की माया। तो टूरिज्म बोर्ड के द्वारा चलाया गया था, लॉन्च किया गया था। इसको औरंगाबाद में Indian association of tour operators, Indian association of tour operators IATO ने कह सकते पुरस्कार दिया। और कौन सा पुरस्कार? ऑल ओवर इंडिया में प्रथम पुरस्कार दिया है ना। वार्षिक सम्मेलन डिजिटल मीडिया एडवर्टाइजिंग कैटेगरी में, डिजिटल मीडिया एडवर्टाइजिंग कैटेगरी में पहला पुरस्कार किसने जीता है? तो मध्य प्रदेश ने जीता है। कौन सा कैंपेन? जो आया वो पाया, उसी कैंपेन को मिला है। तो यहाँ पे विशेष आपको नहीं जाना है, जो आया वो वापस आया, ये एमपी की माया, ये कैंपेन चला था। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद के महत्वपूर्ण निर्णय, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए एक भी नहीं है, इसलिए यहाँ से सीधे स्किप करना है। आते हैं आगे। हाँ, खेलो एमपी यूथ गेम्स 2023, खेलो एमपी यूथ गेम्स 2023, जैसे खेलो इंडिया यूथ गेम्स चलता है उसी तरह खेलो एमपी यूथ गेम्स मध्य प्रदेश में चलाया जाता है और इसमें इंदौर इस बार 2023 में चैंपियन बना है। 5 अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश के टीटी नगर स्टेडियम भोपाल, कहाँ पर? मध्य प्रदेश के टीटी नगर स्टेडियम भोपाल में खेलो एमपी यूथ गेम्स 2023 का समापन हुआ। समापन कहाँ हुआ? टीटी नगर स्टेडियम भोपाल में समापन हुआ।
एमपी यूथ गेम्स 2023 का। इसमें इंदौर ने शानदार खेलते हुए पसंद करते ओवरऑल चैंपियंस ट्रॉफी, चैंपियंस की ट्रॉफी प्राप्त की। और कितना पदक जीता? तो बयालीस स्वर्ण, बत्तीस रजत और चौंतीस कांस्य पदक, कुल 98 पदक जीता। और जबलपुर आपका दूसरे स्थान पर रहा, इंदौर पहला स्थान पर रहा। और जैसा कि मैंने पहले ही कहा, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तर्ज पर यहाँ पर खेलो एमपी यूथ गेम्स का आयोजन किया जाता है। और इस बार ओवरऑल चैंपियन आपका कौन रहा? इंदौर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री ने जबलपुर में 12,600 करोड़ रुपए से अधिक विकास परियोजनाओं का शिलान्यास किया। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ए, कितनी का किया गया वो मतलब नहीं, मतलब है यहाँ पर रानी दुर्गावती स्मारक और उद्यान का भूमि पूजन माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। क्यों किया गया? रानी दुर्गावती के पचासवें जन्म शताब्दी समारोह में। रानी दुर्गावती के पचासवें जन्म शताब्दी समारोह में इन कह सकते हैं क्या उद्घाटन किया गया? वीरांगना रानी दुर्गावती स्मारक और उद्यान का भूमि पूजन किया गया। वहाँ पे बनेगा कितने का? एक सौ करोड़ रुपए लागत से बनने वाला वीरांगना रानी दुर्गावती स्मारक। तो वीरांगना रानी दुर्गावती का स्मारक बनेगा कितने से? एक सौ करोड़ रुपए का, ठीक है। और यहाँ पर उसकी एक प्रतिमा भी लगेगी जो कि आपके बावन फीट ऊंची कांसे की प्रतिमा लगाई जाएगी रानी दुर्गावती की। रानी दुर्गावती कौन है इसके बारे में आपको जानना चाहिए। तो सोलहवीं शताब्दी में वो गोंडवाना की शासिका थी जो कि मुगलों से निडर होकर लड़ी थी, और इसलिए उसकी वीरता को कह सकते हैं एक सम्मान देने के लिए उसके लिए वीरा रानी दुर्गा रानी दुर्गावती स्मारक बन रहा है और उसका उद्यान का भी निर्माण किया जा रहा है और पीएम के द्वारा इनका कह सकते हैं शिलान्यास भी कर दिया गया है। तो कब किया गया? रानी दुर्गावती के पचासवें जन्म शताब्दी समारोह के अवसर पर किया गया है। और कब किया गया? पाँच अक्टूबर 2023 को किया गया है। तो चलिए इसमें इतना ही, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो है आपका राष्ट्रीय सांस्कृतिक समारोह में तेईस प्रतियोगिताएं जीतकर दूसरे स्थान पर रहे मध्य प्रदेश के जनजाति वर्ग के विद्यार्थी। राष्ट्रीय स्तर पर जो सांस्कृतिक प्रतियोगिता हुई थी आदर्श एकलव्य, है ना, एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय E M R S, Eklavya Adarsh आवासीय विद्यालय के विद्यार्थियों ने देश में ओवरऑल दूसरा स्थान प्राप्त किया है। मध्य प्रदेश से सिर्फ एक प्रतियोगिता अधिक जीतने पर उत्तराखंड ओवरऑल चैंपियन रहा, है ना। तो एक नंबर पर उत्तराखंड, दो नंबर पर आपका मध्य प्रदेश रहा। किसमें? सा इसमें मध्य प्रदेश के जनजाति वर्ग के विद्यार्थियों ने देहरादून में E M R S, E M R S क्या हो गया? एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय ई एम आर एस के चौथे राष्ट्रीय सांस्कृतिक समारोह में तेईस प्रतियोगिताओं में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन का द्वितीय स्थान प्राप्त किया। ये काफ़ी अच्छी बात है, सेकंड पोजीशन रहे।
आगे है, मुख्यमंत्री ने रवाना किया चलित दीनदयाल रसोई केंद्र। मुख्यमंत्री ने रवाना किया चलित दीनदयाल रसोई केंद्र। अब जैसे कि इसमें किसका क्या प्रोविजन है आप समझ लें कि पाँच रुपये में जो श्रमिक हैं, मजदूर हैं, उनको भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। और कहाँ पर चलित है ये ना, ये वैन चलेगी, ये वैन उनके कार्यस्थल पर ही उन्हें भोजन कराने का उपाय करेगी। मात्र पाँच रुपये में भरपूर भोजन गरीब को मिलेगा। पहले भी ये कार्यक्रम चलता था लेकिन किसी एक सेंटर पे चलता था। अब इसमें नया क्या है, दीनदयाल रसोई केंद्र में अब ये चलने वाले है ना, जा जाकर आपको भोजन वहीं पर करा देगी। ये श्रमिकों और ज़रूरतमंदों को उसके कार्यस्थल के नज़दीक भरपेट भोजन की सुविधा मिल सके, इसी इच्छा के साथ इस कार्यक्रम को स्टार्ट किया गया है। और कब किया गया है आप देख लें, सात अक्टूबर 2023 को किया गया। दीनदयाल रसोई केंद्र का शुरुआत कब से किया गया, सात अक्टूबर 2023 को किया गया है। आगे बढ़ते हैं, वर्ष 2022 के राष्ट्रीय किशोर कुमार और राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है। राष्ट्रीय किशोर पुरस्कार, राष्ट्रीय किशोर पुरस्कार और राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान। तो राष्ट्रीय किशोर पुरस्कार 2000, किशोर कुमार पुरस्कार 2022 के लिए फिल्म अभिनेता धर्मेंद्र को ये पुरस्कार मिला है और लता मंगेशकर सम्मान निर्देशक उत्तम सिंह को मिला है। मध्य प्रदेश के द्वारा दिया जाने वाला जो सम्मान होता है राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान, राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान, ये 2022 की घोषणा कर दी गई है धर्मेंद्र को और इधर उत्तम सिंह को ये दिया गया है। इसमें कितनी राशि दी जाती है वो भी आपको देख लेना चाहिए। राशि पूछा जा सकता है आपसे, तो आपका पाँच लाख और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता धर्मेंद्र को किशोर कुमार सम्मान के लिए चुना गया। वर्ष 2022 का राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान फिल्म अभिनय के क्षेत्र में दिया जाना था। यह सम्मान बारी बारी से अभिनय, पटकथा, गीत, लेखन और निर्देशन के क्षेत्र में दिया जाता है। कभी अभिनय में, फिर पटकथा में, फिर गीत में, लेखन और निर्देशन में। तो इस बार दिया गया किसमें, अभिनेता, अभिनेता है तो अभिनय के क्षेत्र में दिया गया आपका धर्मेंद्र को दिया गया है। अभी राशि कितनी दी जाती है, पाँच लाख। यहाँ पे देखिए पाँच लाख राशि दी जाती है। कृषि मंत्री ने किया मुरैना हॉर्टिकल्चर कॉलेज का शिलान्यास। याद रखिएगा हॉर्टिकल्चर कॉलेज का निर्माण कहाँ पे हो रहा है, तो मध्य प्रदेश के मुरैना में होगा। इसका उद्घाटन हो गया है। डिटेल्स में इन चीज़ों पे नहीं जाना है, आगे बढ़ते हैं। हाँ, मध्य प्रदेश विधानसभा निर्वाचन की घोषणा। हम लोगों ने विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के बारे में नवंबर और दिसंबर के करंट अफेयर्स में देखा है। तो ये इस समय जब अक्टूबर की बात है उसमें घोषणा हुई थी, चुनाव की घोषणा हुई थी। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट उसको भी एक बार रिकॉल कर लेंगे हम लोग।
9 अक्टूबर 2023 को निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने मध्य प्रदेश में निर्वाचन की घोषणा कब घोषणा की, ये भी पूछा जा सकता है। मध्य प्रदेश निर्वाचन की घोषणा कब की? 9 अक्टूबर 2023 को। किसने की? अनुपम राजन ने की। और मध्य प्रदेश में आदर्श आचार संहिता कब लागू हुई? तो घोषणा के दिन से ही लागू हो जाती है, तो 9 अक्टूबर 2023 को आदर्श आचार संहिता लागू हो गई। और मतदान कब हुआ? 17 नवंबर को, ये भी आपको याद रखना, 17 नवंबर को। मतगणना कब हुआ? 3 दिसंबर को। और आपका कब से कब तक नामांकन पत्र जमा किए जा सकेंगे? तो 21 अक्टूबर को निर्वाचन की अधिसूचना 21 अक्टूबर को जारी होगी और 30 अक्टूबर तक नामांकन पत्र जमा किए जाएंगे। नामांकन पत्र कब से कब तक जमा लिया गया? तो 30 अक्टूबर तक, है ना। ये भी आपको याद रख लेना है। और इसमें वरिष्ठ नागरिक और दिव्यांगों के लिए उनसे कहा गया था कि मतदान केंद्र भूतल पर बनाए जाएंगे, नीचे बनेगा, और घर से भी मतदान करने की उनके लिए सुविधा दी गई है। कैसे? पोस्टल बैलेट के माध्यम से। इसके लिए कौन सा फॉर्म भरना होगा? Form twelve D. Form twelve D ये भरने की सुविधा दी गई थी जो आपके दिव्यांग मतदाता हैं और वरिष्ठ 80 प्लस एज वाले हैं और जो दिव्यांग हैं उन्हें फॉर्म ट्वेल्व डी भरकर घर पर पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान करने की सुविधा दी गई। ये कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? सी विजी, विजिल ऐप लॉन्च किया गया था, ताकि कहीं अगर कोई गड़बड़ हो रही है तो आप शिकायत कर सकते हैं चुनाव आयोग से, और 2 मिनट का वीडियो और फोटो डाउनलोड करके इसमें आप डाल दें और तुरंत कार्रवाई होगी। हालांकि इसके बारे में हम लोगों ने नवंबर और दिसंबर वाले करंट अफेयर्स में देखी है, फिर भी रिकॉल के लिए फिर से रिवीजन हो गया आपका। भारत स्काउट एवं गाइड की छठी राज्य रैली प्रतियोगिता, भारत स्काउट एवं गाइड की छठी राज्य रैली प्रतियोगिता कहाँ हुई? तो 12 अक्टूबर 2023 को भोपाल, भोपाल के हबीबगंज रेलवे कॉलोनी स्थित खेल मैदान में पश्चिमी मध्य रेल भारत स्काउट एवं गाइड द्वारा आयोजित छठी राज्य रैली प्रतियोगिता संपन्न हुई। प्रतियोगिता की शुरुआत कब हुई थी? 9 अक्टूबर को हुई थी और समापन कब हुआ? 12 अक्टूबर को। कहाँ पर समापन हुआ? भोपाल के हबीबगंज रेलवे कॉलोनी स्थित खेल मैदान में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपका 80 वर्ष या उससे अधिक आयु के वरिष्ठ और दिव्यांग मतदाताओं को मिलेगी पोस्टल बैलेट से मतदान करने की सुविधा। अभी पिछले पॉइंट हम लोगों ने देख लिया इसे, 80 प्लस उम्र के लोगों और दिव्यांगजनों के लिए आपको पोस्टल बैलेट से मतदान करने की सुविधा दी गई इस बार। और इसके लिए आपको फॉर्म भरना होगा ट्वेल्व डी, घर पर जाके फॉर्म भर दिया जाएगा बी एल ओ के माध्यम से, आप घर से ही मतदान कर सकते हैं। ये शुरुआत की गई है। अगला है आई I S E R के वैज्ञानिकों ने चुंबकीय छिद्रयुक्त कार्बन नैनोकणों का उत्पादन किया। ये संस्थान कहाँ है? ये आपका भोपाल में है। ये बहुत ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट है, आपके ये जरूरी है ना। सीएम हेल्पलाइन रैंकिंग में छिंदवाड़ा पहले नंबर पर, यानी जैसे सीएम से हेल्पलाइन के लिए जो नंबर दिए गए वहाँ पर जो शिकायतें दर्ज होती है, इसमें सबसे कम शिकायतें आपका छिंदवाड़ा में दर्ज की गई है, ठीक है। तो उसी के बारे में बताया गया छिंदवाड़ा को पहला रैंक मिला। तो ये 21 अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास और आवास विभाग ने सितंबर 2023 महीने की सीएम हेल्पलाइन की रैंकिंग जारी कर दी है। तो ये सिर्फ सितंबर 2023 की है, इसीलिए एग्जाम के दृष्टिकोण से आपका इम्पोर्टेंट नहीं है ज़्यादा, लेकिन अगर खुदा न खास्ते पूछ दिया, देखिएगा सितंबर का ये डाटा है, प्रत्येक महीना का अलग अलग होता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट उतने मेरे लिए मेरे लिए मुझे लगता है इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। फिर भी आप एक नज़र देख लें कि छिंदवाड़ा में सबसे कम शिकायतें गई है और दो नंबर पे आपका बुरहानपुर रहा है। तो सोलह नगर निगमों में छिंदवाड़ा पहले नंबर पर और बुरहानपुर दूसरे नंबर पर आया है। उज्जैन ने तीसरा स्थान पाया है। चार महानगरों में सिर्फ जबलपुर टॉप फाइव में है। सबसे कम शिकायतें यहाँ से गई है और जहाँ से सबसे कम गई है उसे रैंकिंग वन मिली है। तो सीएम हेल्पलाइन रैंकिंग में छिंदवाड़ा पहले नंबर पे है। तो ठीक है साथियों, आज ये दृष्टि विजन का दिया हुआ कह सकते हैं माध्यम से उपलब्ध कराया हुआ यह करंट अफेयर्स आप सभी के लिए किस मंथ का था आपका, ये आपका अक्टूबर महीने का था। अक्टूबर महीने का कंप्लीट हो चुका है। अब हमको कौन सा करंट अफेयर्स करना है अक्टूबर के पहले आपका सितंबर, अगस्त, जुलाई और जून, बस चार महीने का करंट अफेयर्स और करना है। इसके बाद आपका करंट अफेयर्स का सेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। बाद बाकी जीके की क्लास जो ट्रेडिशनल जीके है एमपी की, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स हो, पॉलिटी हो, वो लगातार चल रही है। और आप भी चाहते हैं Paper 1 की कंप्लीट तैयारी करें, बिल्कुल फ्री में यूनिट वाइज एक एक यूनिट की तैयारी करें, संपूर्ण सिलेबस की तैयारी करें, और तो आप हमारे साथ जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। Paper 1 mp gk Paper 1 की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं without any cost, zero fee पर। बस आपको हमारे साथ जुड़ना होगा, हमारे चैनल के साथ जुड़ना होगा। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल बटन को क्लिक कर लेना ताकि आने वाले नेक्स्ट क्लासेस के वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.